हेलो, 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 एक निया दिन, एक निये शुरुवात, मगर पुराना टॉपिक, हमारा एक्स्टरनेट्स क्या होते हैं, मैं आपको वेलकम कहता हूँ, iFactner.com वीडियो टेटोरियल्स में, और आज हम डिस्कुस करेंगे, वाटार एक्स्टरनेट्स, तो दोस्तों, हम ये डिस्कुस कर रहे थे, कि जो आपका इंट्रानेट होता है, वो आपकी और्गनाइजेशन का इंटर्नल नेट्वर्क होता है, और उसका परपस बेसिकली आपके इंटर्नल इंप्लॉईज को बेसिकली फिसिलिटेट करना होता है, और इंटर्नेट जो होता है, वो आपका, बेसिकली आप ये समद्र लेएं कि और्गनाइजेशन का स्केल डौन वर्जन होता है, इंटर्नेट का, क्योंकि औल मुस्तकीबन वोही सर्वेस को इंटर्नेट वाली प्रवाइड कर रहे होते है, लेकिन उन जो purpose होता है वो सिर्फ organization के employees को facilitate करना होता है और उसके साथ basically जो external users होते हैं वो उस information को नहीं access कर सकते और अगर यहाँ पर company जो है वो internet backbones को use कर रही है तो फिर वो firewalls होगेरा का इस्तमाल करती है ताके आपका जो external users हैं वो उसको access ना कर सके लेकिन कई दफ़ा company को यह जरूरत होती है कि वो एक window create करे external users के लिए जो के कुछ information जो है intranet की उसको access कर सके तो जब company यह काम करती है और यह जो window create करती है external users के लिए तो इस चीज़ को हम basically extra net का नाम देते हैं extra net companies क्यों create करती हैं ताके basically जो company के let's suppose एक company है उसके suppliers हैं उनने basically information access करनी है कि जो पीछे company एक requirements systems के थूर आ रही है कि हमें इस चीज़ के जुरूरत है तो वो suppliers जो हैं अपने से related let's suppose जो हमाई company है वो गाड़ियों के गाड़ियां मनाती है तो जो हमाई supplier है वो tires provide करता है तो basically supply यह information access कर सकता है company के internet की उस window से जो के extra net up कहलाती है कि कौन से और कितनी तादाद में tires required हैं कौन से तिन और फिर वो उन orders को fulfill कर सकता है इसी ताँ जो company के distributors हैं वो भी information को access कर सकते हैं internet की और उनको पता होगा कि वो उनने कहां पे कितने trucks भीजने हैं अगर वो information access कर सके हैं company के जो कुछ customers हैं company उनको भी basically extra net customers जो extra net पे information access करनी हो वो provide कर सकती है तो basically जो extra net का purpose है वो यही है कि आपके जो external users है या external stakeholders हम कह देते हैं क्योंकि external users काफी जादा हो सकते हैं external stakeholders जो हैं वो अपने से related जो limited information है उसको access कर सके हैं तो दोस्तों इस scenario में company यह भी basically logins passwords के जरीए या पर आप यह कहलें के authentication के जरीए यह make sure करेगी यह company का IT staff के जो extra net के suppliers के information है तो supplier 1 जो है वो अपनी information access कर सके और जो supplier 2 है वो अपनी information access कर सके इसी तरह जो distributors हैं वो distribution से related सिर्फ information के access कर सके अपने area से और दूसरे distributor तक की information access ना कर सके इसी तरह जो customers हैं वो अपनी information अपने से related information company के extra net की window के through access कर सकते हैं तो दोस्तों अभी तक हमने discuss किया कि internet जो होता है वो basically network of networks है और उसका अगर organization scale down version अपने internal use के लिए use करें तो वो intranet के हलाता है और अगर उस scale down version में external stakeholders को भी company information provide करें तो वो extra net के हलाता है तो internet सबसे बड़ा होते है उन्हीं के protocols और उसी architecture को use करते हुए जब internal use के लिए company use information को use करें तो वो intranet कहलाएगा और जब वो अपने external customers को external stakeholders को भी information share करें through secure login password information तो basically वो extra net कहलाएगा तो company जो है intranet जो है और extra net जो है वो basically internet के backbone या internet के infrastructure को use करते हुए भी public infrastructure को use करते हुए भी provide कर सकती है और इसके अलावा अगर company के information काफी secured है और वो काफी बड़ी company है तो basically वो जो है अपना infrastructure develop करती है for example जो बैंक्स होते हैं और इसी तरह जो बड़ी बड़ी companies हैं वो अपन infrastructure को prefer करती हैं ताकि जो उनका data है वो confidential रहे और जो सिर्फ जिस आत्मी के लिए और जिस stakeholder के लिए वो जो data है वो externally अगर उससे access करना हो तो वो फिर authentication के सरीए access कर सके तो दोस्तों thank you very much किया आपने मुझे ifactner.com video tutorials में join किया हमना अपना discussion जाहिए रखेंगे networking से related तो मिलते हैं next tutorial में उस वक तक अगर आप मुझीद information हासिल करना चाहते हैं तो kindly ifactner.com को visit करें और मुझको subscribe करें टेक कियर बाई